Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, केरला एक ऐसा स्टेट है जहां पर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस इंडिया की बाकी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से कम है। यहां की सबसे कम फीस की छः लाख बत्तीस हज़ार आठ सौ की मेडिकल कॉलेज माउंट जियोन है और सबसे ज़्यादा फीस सात लाख पैंसठ हज़ार चार सौ की श्री नारायणा मेडिकल कॉलेज है। तो जो इंडिया में बाकी कॉलेज हैं उनसे बहुत ही कम फीस है इन केरला स्टेट के कॉलेज की। केरला स्टेट ने 2020 के एडमिशन के लिए fees structure जारी कर दिया है और Choice filling भी स्टार्ट कर दी है, जिसकी लास्ट डेट फिफ्टींथ नवंबर 2020 है। आपने चॉइस फिल बड़े ही सावधानी से करनी है। चॉइस फिल करते समय आप हमारी book NEET open state quota की हेल्प ले सकते हैं, जिसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी website W W W dot Chopra education dot com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इसमें एजुकेशन और फीस को देखते हुए चॉइस फिल कैसे करना है उसकी लिस्ट दे रखी है। बुक डाउनलोड करने के बाद जो आपके मोबाइल नंबर मेरे पास आते हैं, मैं आपसे एक बार अवश्य ही बात करता हूँ। मैं बार-बार तो बात नहीं कर पाता, लेकिन एक बार अवश्य बात करता हूँ। तो जो भी आपके डाउट हों आप वो डाउट लिख के रख लें। अब बात करते हैं हम नोटिस की। तो जैसे ही इसकी वेबसाइट पर हम visit करते हैं, यहाँ पर medical and allied course option invited notification लिखा है। इस पर हम इंग्लिश पर क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन हमें डाउनलोड हो जाता है। इसमें लिखा है कि जो Choice filling की लास्ट डेट है वो फिफ्टींथ नवंबर 2020 शाम पाँच बजे तक है। जिन कैंडिडेट ने केरला के फॉर्म ऑलरेडी अप्लाई कर रखे हैं वो स्टूडेंट चॉइस फिल कर सकते हैं। इसमें जो लास्ट डेट रहेगी वो मैं बता चुका हूँ, फिफ्टीन नवंबर 2020 शाम पाँच बजे तक रहेगी। इसके बाद में जो फर्स्ट फेज की अलॉटमेंट लिस्ट आएगी वो सिक्सटीन्थ नवंबर 2020 को आ जाएगी। उसके बाद सेवनटीन से लेके ट्वेंटी वन नवंबर शाम तीन बजे तक आपको फीस डिपॉजिट करनी है ऑनलाइन ही केईए की वेबसाइट पर। जो बाकी एडमिशन की डिटेल्स है वो आपको बाद में इन्फॉर्म कर दी जाएगी। इसके बाद में थर्टी फर्स्ट नवंबर 2020 को सारी कॉलेजें जिन कैंडिडेट ने फीस डिपॉजिट की है उसकी लिस्ट भेज देंगे केईए को।
तो इस प्रकार से ये अलॉटमेंट शेड्यूल रहेगा। इसके बाद में हम बात करें कि फर्स्ट फेज में कौन-कौन से इंस्टीट्यूट के लिए अलॉटमेंट होगा, तो इसमें मेडिकल, डेंटल, एग्रीकल्चर, वेटनरी और फिशरीज के लिए जो इंस्टीट्यूट हैं उनके लिए ये अलॉटमेंट होगा। अब फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज एमबीबीएस के लिए twenty six thousand two hundred sixty rupees और बीडीएस के लिए twenty four thousand one hundred sixty rupees होगा इसमें। इसके बाद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, वेटनरी और इनका भी इसमें फिशरीज का भी फीस दिया गया है। एग्रीकल्चर का सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, वेटनरी का इसमें नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड है और फिशरीज का सिक्स थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ है इसमें। अब बात करें हम प्राइवेट कॉलेज के एमबीबीएस की, तो इसमें केएम सिटी की six lakh forty eight thousand five hundred rupees इसकी फ़ीस है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि एनआरआई की सभी की ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है इसमें, सॉरी जो ट्वेंटी लाख रुपीज़ है वो फीस है एनआरआई कैंडिडेट के लिए। इसके बाद में पुष्पगिरी की बात करें तो ये six lakh fifty five thousand five hundred rupees, Amla का भी सेम है। इसके बाद जुबली मिशन का भी सेम है, मलंकारा का भी सेम है, त्रिवेंकोर का भी सेम है और बेलीवरी का भी जो कॉलेज है उसका भी ये सेम फीस है। इसके बाद में जो डी आर सोमेरवेल है उसका भी सेम फीस है, मालाबार का भी सेम है, अजीजिया का भी सेम है, अल अजहर का भी सेम है, श्री गोकुलम का भी सेम है और एमईएस मेडिकल कॉलेज का भी सेम फीस है ये। इसके बाद में माउंट जेन का six lakh fifty thousand six hundred rupees है। इसके बाद जो पीके दास है उसका seven lakh seven thousand rupees है और श्री नारायणा का seven lakh sixty five thousand four hundred है। करुणा का six lakh thirty two thousand eight hundred है और डीएम वायनाड जो है उसका seven lakh one thousand two hundred rupees इसमें फीस है। इसी प्रकार से ये जो फीस डेंटल का भी दिया गया है तीन लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ रुपये और एन आई आई का छः लाख रुपये है इसमें। तो इस प्रकार से ये फीस दी गई है। अब इस फीस का एक टोकन अमाउंट होता है जो के ई ए को जमा करवाना होता है, जो सी डबल ई है जो इसकी एडमिशन अथॉरिटी है उसको डिपॉजिट करना होता है। तो इस साल जो टोकन फीस है वो तीन लाख रुपीज़ रखी गई है और एनआरआई कंडीशन में फाइव लाख रुपीज़ रखी गई है। तो ये आपको सी डबल ई को डिपॉजिट करनी है, बाकी फीस कॉलेज को फीस डिपॉजिट करनी होती है।
तो इस प्रकार से डेंटल की कंडीशन में ये एक लाख रुपए है वो सीई को डिपॉजिट करनी है। तो इस प्रकार से ये नोटिस दिया गया है। इसमें जो कैंडिडेट जिनके डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम हो रही है, आ, उनका जो डिफेक्ट आ रहा है डॉक्यूमेंट्स में, वो सॉल्यूशन होने के बाद में फोर्टीन्थ नवंबर 2020 को लिस्ट पब्लिश कर दी जाएगी तीन बजे। तो अगर आप देख लें मेमो में एक बार चेक कर लें कहीं आपके डॉक्यूमेंट्स में भी तो कोई डिफेक्ट नहीं है। तो इस प्रकार से आप केरला का ऑप्शन एंट्री फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि Choice filling फिल कर सकते हैं। और ध्यान रहे कि Choice filling की लास्ट डेट फिफ्टींथ नवंबर 2020 है। बाकी मैंने आपको इसमें समझा दिया है। दूसरी बात मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात ये बताता हूँ कि केरला के सेकंड राउंड में फॉर्म ओपन होने के चांसेज बहुत ही कम होते हैं, तो फर्स्ट राउंड में ही आपको चॉइस ध्यान से फिल करनी है। तो दोस्तों ये जानकारी थी केरला स्टेट के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।